Hi everyone, तो कैसी रही आपकी एक्सपायरी डे ट्रेडिंग, कमेंट में बताओ। तो अभी बात कर लेते हैं वीडियो में कि आज की मार्केट कैसी रही। आज आज जो हमने कल गेम प्लान डिस्कस करा था उसके अकॉर्डिंग मार्केट ने आज कैसे बिहेव करा है, और फिर बात कर लेंगे कि आज की कल के लिए गेम प्लान क्या रहेगी हमारी, हम कहाँ बाय और सेल कर सकते हैं, कौन कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स के बीच में, ठीक है, कैसे ट्रेड कर सकते हैं हम, ठीक है। तो फर्स्ट चीज देखो, मैंने यहाँ पे आपको एक डिमांड जोन दिया था thirty nine thousand two hundred का, ठीक है, ये जोन दिया था। इसके ऊपर मैंने कहा था कि आप यहाँ पे बाई कर सकते हो, आपका फर्स्ट टारगेट ये वाला रहेगा इसके बीच का, और इसके बाद <clears throat> आपका टारगेट रहेगा thirty nine thousand six fifty तक का, ठीक है। तो मार्केट ने देखो यहाँ पे अच्छी बाइंग कैंडल बनाई थी यहाँ पे और बुलिश कैंडल, और उसके बाद अगर यहाँ पे आप ट्रेड करते तो आपको six thirty nine six hundred तक का टारगेट मिल सकता था, ठीक है। यहाँ फुल टारगेट तो नहीं मिलता, बट आप ट्रेलिंग में आप अच्छा पैसे अर्न कर सकते थे इस लेवल पे, ठीक है। अब डिस्कस कर लेते हैं कल क्या करना है हमें मार्केट में, ठीक है। banknifty में हम क्या कहाँ पे बाय और सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो मान लो आपको banknifty कल यहाँ पे मिलती है thirty nine thousand two fifty के ऊपर, और यहाँ पे अच्छी बाइंग कैंडल्स बनता है, ठीक है। तो बाइंग कैंडल बनता है तो यहाँ पे आप लॉन्ग कर सकते हो, यहाँ पे आप बाय कर सकते हो। Buying candle mean support candle, कोई भी यहाँ पे अच्छी ग्रीन रिजेक्शन कैंडल बने आप यहाँ पे बाय कर सकते हो, ठीक है। आपका फर्स्ट टारगेट रहेगा thirty nine thousand four hundred का। अगर इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो आप thirty nine thousand six hundred तक का टारगेट ले सकते हो यहाँ पे बाइंग साइड में, ठीक है। नेक्स्ट सिनेरियो क्या होगा कि मान लो अगर मार्केट आपको गैप अप मिले यहाँ पे thirty nine thousand six fifty के या सेवन हंड्रेड के नीचे गैप अप मिले आपको, और यहाँ पे अच्छी रिजेक्शन कैंडल बनाए, तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हो। सेल सेलिंग के साइड आपका टारगेट रहेगा thirty nine thousand five hundred का फर्स्ट टारगेट, और यहाँ से अगर मार्केट फॉल कंटिन्यू रखती है तो आप thirty nine thousand two fifty तक का टारगेट ले सकते हो, ठीक है। ये सेल, सेलिंग साइड में होगी, ठीक है। नेक्स्ट चीज डिस्कस कर लेते हैं। मान लो मार्केट इसके ऊपर ओपन होती है या फिर यहाँ से आके इसको ब्रेकआउट कर जाता है, seven thirty nine seven fifty के ऊपर आती है, तो यहाँ पे आप बाई कर सकते हो और आपका टारगेट फोर्टी थाउजेंड तक का रहेगा, ठीक है, बाइंग साइड में। और सपोज नेक्स्ट नेक्स्ट सिनेरियो, अगर मान लो गैप अप ओपन हो जाती है यहाँ पे या फिर इधर से आके यहाँ आती है मार्केट फोर्टी थाउजेंड के पास, तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हो। सेलिंग साइड में आपका टारगेट रहेगा thirty nine thousand seven thirty का, ठीक है। तो इस जोन का हमारा यही सब गेम प्लान्स रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट इधर अगर मान लो मान लो मार्केट इधर आती है thirty nine thousand one fifty के नीचे और यहाँ एक अच्छी सेलिंग कैंडल बनती है, रिजेक्शन कैंडल इधर से, तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हो। सेलिंग साइड में आपकी टारगेट रहेगी thirty eight thousand eight nine eight eight ninety to nine hundred तक का टारगेट आप यहाँ पे ले सकते हो, ठीक है, सेलिंग साइड में। ओके, और अगर इसको भी ब्रेक डाउन कर जाता है तो thirty eight thousand five fifty तक का टारगेट आप ले सकते हो यहाँ पे भी सेलिंग साइड में, ठीक है। नेक्स्ट चीज, मान लो मार्केट गैप डाउन ओपन होती है इसके ऊपर thirty eight thousand five fifty के ऊपर, या फिर इधर से आके यहाँ आती है और यहाँ पे अच्छी बाइंग कैंडल बनाती है, या फिर कोई भी रिवर्सल पैटर्न बनता है, आप यहाँ पे बाय कर सकते हो। आपका पहला टारगेट ये होगा और इसका ब्रेकआउट अगर होता है तो आप thirty nine thousand one fifty तक का टारगेट ले सकते हो, ठीक है। ये हमारी banknifty की गेम प्लान है, ठीक है। ये सारे लेवल्स ड्रॉ कर लेना, ध्यान से देखा करो वीडियो को, है ना। आप आपकी वॉच टाइम काफी कम होती है। मैं स्टैटिस्टिक्स में देखा मैंने कि मुश्किल से तीन मिनट से चार मिनट आप पर एवरेज वीडियो देखते हो, तो यार तीन चार मिनट में अगर दस पंद्रह मिनट की वीडियो देख जाओगे, वो भी ट्रेडिंग की, वो भी इतनी कॉम्प्लिकेटेड ऑप्शंस ट्रेडिंग की, तो यार कैसे आप आगे बढ़ पाओगे, ठीक है। अगर आपको अगर आपको एक्सेल करना है इस चीज में, आ, आगे बढ़ना है, सेल्फ इंडिपेंडेंट बनना है, तो आपको यार ध्यान से देखना होगा, आपको सीखना पड़ेगा कि कैसे दो लेवल्स के बीच में आप ट्रेड करते हैं, ठीक है। ट्रेड करोगे, कैसे दो लेवल्स के बीच में ट्रेड किया जाता है, तो जब तक ध्यान से देखोगे नहीं आप सीख नहीं पाओगे, सीख नहीं पाओगे तो आप उसको प्रॉफिटेबल वे में अपनी ट्रेडिंग जर्नी को ट्रेडिंग जर्नी को बढ़ा नहीं पाओगे, ठीक है। तो ध्यान से देखा करो, प्राइस साइकोलॉजी मैं समझाता हूँ आपको, है ना। एंट्री एग्जिट से ही नहीं सिर्फ, मैं आपको प्राइस साइकोलॉजी भी बता रहा होता हूँ यहाँ पे, ठीक है। ध्यान से देखा करो, समझ सीख जाओगे ना, बहुत आगे पैसे कमाओगे, सही बता रहा हूँ, ठीक है। तो चलो अब निफ्टी पे आते हैं। निफ्टी में हमें क्या करना है कल, और निफ्टी आज कैसे भी, निफ्टी ने आज क्या किया, ठीक है। तो देखो निफ्टी में मैंने ये वाला सप्लाई जोन दिया था आपको seventeen thousand four thirty four twenty का। एक्यूरेसी देख रहे हो यार, एक्यूरेसी आपने banknifty में भी देख लिया एक्यूरेसी। अब नेक्स्ट चीज देखो कि यहाँ पे इसका सेल, यहाँ सप्लाई जोन का एक्यूरेसी देखो, इस जोन के पास ही रहा हमेशा मार्केट, इस जोन से नेक्स्ट जोन के बीच में रहा, तो इसको इस पे रिएक्ट किया है, कितना अच्छे से इसको रिस्पेक्ट किया है, तो आप यहाँ पे ट्रेड कर सकते थे। ऑप्शन बाइंग में तो ये सब आज काफी यहाँ चॉपी कर गया था मार्केट, ये सब में बहुत ही ट्रैपिंग थी, तो ऑप्शन बाइंग में आज दिक्कत थी। बट अगर आप ऑप्शन सेलिंग करते हो तो आपको देखो आपके एक तो लेवल के ऊपर गया नहीं कभी, और सेकंड चीज आपको डीके का बेनिफिट मिलता रहा, है ना, और आपका टारगेट भी अचीव होता है यहाँ पे ऑप्शन सेलिंग में। तो यही सीन है। तो हमने यहाँ पे ट्रेडिंग चैनल में भी इसके नीचे शॉर्ट करने का बोला था और बोला था कि ये वाला फर्स्ट टारगेट होगा सेवनटीन थाउजेंड थ्री सिक्सटी के आसपास, और उसके बाद बोला था कि उसके उसको ब्रेक डाउन करता है अच्छे से, अगर अच्छी पैटर्न बना के या री, तो री एंट्री के बाद आपका target three seventeen thousand three twenty तक का मिल सकता है। बट यहाँ पे क्या हुआ, फर्स्ट टारगेट के बाद मार्केट रिवर्स कर गई और फिर वापस से इधर आके चौपी हो गई। तो थर्सडे को मैं थोड़ा सेफ प्ले करता हूँ, तो इसलिए मैंने वापस से कोई ट्रेड नहीं दिया चैनल में। तो अब डिस्कस कर लेते हैं कल क्या करना है हमें निफ्टी में। कल हम कौन कौन से लेवल्स पे बाय कर सकते हैं, कौन से लेवल्स पे सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलो देखते हैं निफ्टी की।
गेम प्लान्स, ठीक है। तो फर्स्ट चीज रहेगा कि सपोज मान लो, सपोज यहीं पे मार्केट ओपन होती है या फिर सेवनटीन थाउजेंड थ्री ट्वेंटी के ऊपर अगर आपको निफ्टी मिलता है तो यहाँ पे आप बाई कर सकते हो, ठीक है, बाइंग साइड बाई कर सकते हो। और आप आप देख लेना ये वाला ट्रेंड लाइन को अगर ब्रेकआउट कर जाता है तो आपके लिए डबल कंफर्मेशन होगा और आप यहाँ तक का टारगेट ले सकते हो सेवनटीन थाउजेंड फोर ट्वेंटी तक का, ठीक है। यहाँ से लेके यहाँ तक का आप टारगेट ले सकते हो यहाँ पे बाइंग साइड में। और अगर इसके बाद इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो आप आ, इस यहाँ पे री एंटर करके सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड तक का टारगेट ले सकते हो आप, ठीक है। नेक्स्ट नेक्स्ट सिनेरियो क्या होगा आपका कि मान लो मार्केट गैप अप ओपन होती है सेवनटीन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे, इस जोन में अगर आपका निफ्टी अगर ओपन होती है गैप गैप अप और यहाँ से सेलिंग कैंडल बनाता है तो आप यहाँ पे सेल कर सकते हो, शॉर्ट बाय कर सकते, पुट बाय कर सकते हो और आपका टारगेट होगा सेवनटीन थाउजेंड फोर ट्वेंटी। इसको ब्रेक डाउन करता है तो यहाँ तक का टारगेट आप ले सकते हो शॉर्ट साइड में, ठीक है, पुट साइड में, ओके। नेक्स्ट चीज रहेगा कि मान लो मार्केट यहीं पे ओपन होती है सेवनटीन थाउजेंड फोर ट्वेंटी के आसपास, तो आप थोड़ा इंतजार कर लेना, इंतजार करना कि देखना थोड़ा सा मार्केट यहाँ पे ट्रैप करने की कोशिश करेगी, यहाँ से थोड़ा फॉल करने की कोशिश करेगी तो अब उस समय छोड़ देना और देखना कि अगर वापस से इसको ब्रेकआउट कर जाता है तो आप ब्रेकआउट ट्रेड लेके यहाँ तक का टारगेट ले सकते हो, ठीक है, जो पिछला गेम प्लान मैंने बताया, ओके। नेक्स्ट चीज देखना कि अगर मान लो मार्केट यहाँ पे आती है सेवनटीन थाउजेंड टू एटी के नीचे आती है, यहाँ पे अच्छी बाइंग सेलिंग रिजेक्शन कैंडल बनाता है तो आप यहाँ पे फिर सेल सेल कर सकते हो या फिर पुट बाय कर सकते हो, ठीक है। आपका टारगेट होगा सेवनटीन थाउजेंड वन एटी तक का, इसको ब्रेक डाउन करता है तो सेवनटीन थाउजेंड वन थर्टी तक का टारगेट आप ले सकते हो यहाँ पे पुट साइड में, ठीक है। ये सारे आपके डिमांड जोन्स हैं। यहाँ पे अगर मान लो मार्केट आती है सेवनटीन थाउजेंड वन थर्टी के ऊपर, यहाँ पे आप लॉन्ग कर सकते हो या फिर बाई कर सकते हो, कॉल बाय, और one seventy four one one eighty के ऊपर आता है तो आप टू एटी तक का टारगेट ले सकते हो, ठीक है। तो ये हमारे निफ्टी की गेम प्लान रही। banknifty का गेम प्लान मैंने ऑलरेडी आपको आ, बता दिया है, तो अच्छे से ध्यान से देखो, ठीक है। अगर समझ में आया है तो अच्छा है, नहीं समझ में आया तो कमेंट में पूछो क्या नहीं समझ में आया आपको, ठीक है। चलो वीडियो को लाइक कर दो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना, उन्हें भी हेल्प मिलेगी इस चीज से, ठीक है। ये सारे लेवल्स इंस्टीट्यूशनल लेवल हैं, ठीक है, काफी हेल्प करेगी आपको। एक्यूरेसी देखो यार, एक्यूरेसी देखो हर चीज का, ये लेवल की एक्यूरेसी देखो, है ना। banknifty में भी आपने देखा, तो ये बहुत ही अच्छी चीज है, है ना। ट्रेडिंग स्टाइल बहुत ही बेहतरीन ट्रेडिंग स्टाइल है ये। चलो I hope कल के कल का डे आपका प्रॉफिटेबल रहेगा, ठीक है। चलो मिलते हैं, बाय बाय।